हेलो, गुड मॉर्निंग मैं doctor Jainendra Kumar, assistant professor, department of anthropology, J N college Dhurwa से हूँ। आज हम लोग देखेंगे Semester 6 के लिए डीएससी थ्री पेपर के यूनिट टू को। इसमें आज हम लोग देखेंगे भ्रूण हत्या, जो भारतीय समाज में एक बहुत बड़ी समस्या रही है। हम देखेंगे कि भ्रूण हत्या क्या है। सीधे शब्दों में कहा जा सकता है, बालिका शिशु को शिशु को गर्भ से हटाना, अर्थात गर्भ से लिंग परीक्षण जांच के बाद बालिका शिशु को हटाना कन्या भ्रूण हत्या है। केवल पहले लड़का पाने की, परिवार में बुजुर्ग सदस्यों की इच्छाओं को पूरा करने के लिए जन्म से पहले ही बालिका शिशु को गर्भ में ही मार दिया जाता था। अल्ट्रासाउंड जैसी तकनीकी के आधार पर लिंग परीक्षण जांच के बाद जन्म से पहले माँ के गर्भ से लड़की के भ्रूण को समाप्त करने के लिए गर्भपात की प्रक्रिया को कर, कन्या भ्रूण हत्या कहते हैं। कन्या भ्रूण या कोई भी लिंग परीक्षण भारत में वैसे तो परीक्षण भारत में गैरकानूनी है या उन अभिभावकों के लिए शर्म की बात है जो सिर्फ बालक शिशु चाहते हैं। साथ ही इसके लिए चिकित्सक भी खास तौर पर गर्भपात कराने में मदद करते हैं। ये सभी प्रक्रिया पारिवारिक दबाव, खास तौर से पति और ससुराल पक्ष के लोगों द्वारा की जाती है। गर्भपात कराने के पीछे सामान्य कारण अनियोजित गर्भ है, जबकि कन्या भ्रूण हत्या परिवार द्वारा की जाती है। भारतीय समाज में अनचाहे रूप से पैदा हुई लड़कियों को मारने की प्रथा सदियों से चली आ रही है। लोगों का मानना है कि लड़के परिवार के वंश को जारी रखते हैं, जबकि वो ये बेहद आसानी सी बात नहीं समझते कि दुनिया में लड़कियां ही शिशु को जन्म दे सकती हैं। कन्या भ्रूण हत्या शताब्दियों से चली आ रही है, खास तौर से उन परिवारों में जो केवल लड़का ही चाहते हैं। इसके पीछे विभिन्न धार्मिक, सामाजिक, आर्थिक और भावनात्मक कारण भी हैं। अब समय बहुत बदल चुका है। हालांकि विभिन्न कारण और मान्यताएं कुछ परिवार में आज भी जारी है। कन्या भ्रूण हत्या शताब्दियों से चला आ रहा है, खासतौर से उन परिवारों में जो लड़का ही चाहते हैं।
आंकड़ों के अनुसार ऐसा पाया गया है कि परिवार में पुरुष और महिला लिंगानुपात उन्नीस सौ इकसठ में 102 पुरुष पर 100 महिला, उन्नीस सौ इक्यासी में 104 पर 100 महिला और 2001 में 107 पर 100 महिला है। यह दिखाता है कि पुरुष का अनुपात हर बार नियमित तौर पर बढ़ रहा है। भारत में वहन करने योग्य अल्ट्रासाउंड तकनीक के आने के साथ ही लगभग 1990 के प्रारंभ में ही कन्या भ्रूण हत्या की शुरुआत हो चुकी थी। भारत में उन्नीस सौ उनासी में अल्ट्रासाउंड तकनीक की प्रगति आई, हालाँकि इसका फैलाव बहुत धीमे था, लेकिन वर्ष 2000 में व्यापक रूप से फैलने लगा। इसका आकलन किया गया कि 1990 से लड़की होने की वजह से 10 मिलियन से ज़्यादा कन्या भ्रूणों की गर्भपात हो चुका है। हम देख सकते हैं कि इतिहास और सांस्कृतिक पृष्ठभूमि के द्वारा कन्या भ्रूण हत्या किया जा रहा है। पूर्व में लोग मानते हैं कि बालक शिशु अधिक श्रेष्ठ होता है, क्योंकि वे भविष्य में परिवार के वंश को आगे बढ़ाने के साथ ही हस्तांतरित श्रम भी उपलब्ध कराएगा। पुत्र को परिवार की संपत्ति के रूप में देखा जा सकता है। उदाहरण के तौर पर यह समझा जा सकता है कि भारतीय समाज में, भारतीय समाज एक कृषि प्रधान देश रहा है और कृषि कार्य हेतु पुरुष श्रम की ज़्यादा आवश्यकता पड़ती थी, इसलिए भी कन्या भ्रूण हत्या ज़्यादातर होती, होता रहता था, क्योंकि कृषि कार्य करने के लिए पुरुष की आवश्यकता होती थी, हाथ की आवश्यकता होती थी, ताकि कृषि कार्य किया जा सके। इसलिए भी जन्म लेते ही महिला शिशु को मार दिया जाता था। प्राचीन समय से ही भारतीय समाज में लड़कियों को लड़कों के कम कम, लड़कों से कम सम्मान और महत्व दिया जाता था। शिक्षा, स्वास्थ्य, पोषण, खेल आदि क्षेत्रों में लड़कों की तरह इनकी पहुँच नहीं होती है। बेटियाँ अनमोल होती हैं के अपने पहले ही भाग के द्वारा आम लोगों के बीच जागरूकता बढ़ाने के लिए कई अभिनेता द्वारा चलाए गए कार्यक्रम भी प्रस्तुत होते रहते हैं। महिलाओं को भारतीय समाज में अपने परिवार और समाज के लिए एक अभिशाप के रूप में देखा जाता रहा है। इन कारणों से तकनीकी उन्नति के समय से ही भारत बहुत वर्षों से कन्या भ्रूण हत्या की प्रथा चली आ रही है। 2001 के सेंसस के आंकड़ों के अनुसार पुरुष और स्त्री अनुपात एक हज़ार में 927 ही मात्र रही है। कुछ वर्ष पहले लगभग सभी जोड़े जन्म से पहले शिशु के लिंग को जानने के लिए लिंग निर्धारण जांच का इस्तेमाल करते थे।
अब हम लोग देख सकते हैं कि कन्या भ्रूण हत्या के प्रमुख कारण क्या क्या हैं। आमतौर पर माता पिता लड़की शिशु को टालते हैं क्योंकि उन्हें लड़की की शादी में दहेज के रूप में एक बड़ी कीमत चुकानी पड़ती है। अर्थात विवाह की समस्या भी कर, कन्या भ्रूण हत्या का सबसे पहला कारण है। ऐसा मान्यता है कि लड़कियाँ हमेशा उपभोक्ता होती है और लड़के उत्पादक होते हैं। अभिभावक समझते हैं कि लड़का उनके लिए जीवन भर कमाएगा और उनका ध्यान देगा, जबकि लड़कियाँ की शादी होगी और वो चली जाएगी। एक मिथक यह भी है कि भविष्य में पुत्र ही परिवार का नाम आगे बढ़ाएगा, जबकि लड़कियाँ पति के घर में के नाम को आगे बढ़ाती हैं। अभिभावक और दादा दादी समझते हैं कि पुत्र होने में ही सम्मान है, जबकि लड़की होना एक शर्म की बात है। परिवार की नई बहू पर लड़के को जन्म देने का दबाव रहता है। इसी वजह से लिंग परीक्षण के लिए उन्हें दबाव बनाया जाता है और लड़की होने पर जबरन गर्भपात करा दिया जाता है। लड़की को बोझ समझने की एक मुख्य वजह लोगों की अशिक्षा, असुरक्षा और गरीबी है। विज्ञान में तकनीकी उन्नति और सार्थकता ने अभिभावकों के लिए इसको आसान बना दिया है। कन्या भ्रूण हत्या की मुख्य वजह बालिका शिशु पर बालक शिशु की प्राथमिकता है, क्योंकि पुत्र आय का मुख्य स्रोत होता है, जबकि लड़कियाँ केवल उपभोक्ता के रूप में ही होती है। समाज में यह गलतफहमी है कि लड़के अपने परिवार की सेवा करते हैं, जबकि लड़की पराया धन होती है। दहेज व्यवस्था की पुरानी प्रथा भारत में अभिभावकों के सामने एक बड़ी चुनौती है, जो लड़कियाँ पैदा होने के से बचने का मुख्य कारण है। पुरुषवादी भारतीय समाज में महिलाओं की स्थिति निम्न है। अभी गैर कानूनी लिंग परीक्षण और बालिका शिशु की समाप्ति के लिए भारत में दूसरा बड़ा कारण गर्भपात की कानूनी मान्यता है। तकनीकी उन्नति ने भी कन्या भ्रूण हत्या को बढ़ावा दिया है। इसके लिए नियंत्रण के लिए कुछ उपाय किए गए हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि महिलाओं के भविष्य के लिए कन्या भ्रूण हत्या एक अपराध और सामाजिक आपदा है। भारतीय समाज में होने कन्या भ्रूण हत्याओं के कारणों का हमें ध्यान देना चाहिए और नियमित तौर पर एक एक करके सभी को सुलझाना चाहिए। लैंगिक भेदभाव की वजह से ही मुख्यतः कन्या भ्रूण हत्या होती है। इसके ऊपर नियंत्रण के लिए कानूनी शिकंजा होना चाहिए। भारत के सभी नागरिकों द्वारा इससे संबंधित नियमों का कड़ाई से पालन करना चाहिए और इस क्रूरतम अपराध के लिए किसी को भी गलत पाए जाने पर निश्चित तौर पर सज़ा मिलनी चाहिए। चिकित्सकों के इसमें शामिल होने की स्थिति में उनका स्थायी तौर पर लाइसेंस रद्द करना चाहिए। गैरकानूनी लिंग परीक्षण और गर्भपात के लिए ख़ास तौर पर मेडिकल उपकरणों का विपणन को रोकना चाहिए। उन अभिभावकों को दंडित करना चाहिए जो अपनी लड़की को मारना चाहते हैं। युवा जोड़ों को जागरूक करने के लिए नियमित अभियान और सेमिनार आयोजित करने चाहिए। महिलाओं का सशक्तिकरण होना चाहिए जिससे वे अपने अधिकारों के प्रति सचेत हो सके। भ्रूण हत्या के संबंध में कई अधिनियम या कानून बनाए गए हैं, जैसे पूर्व गर्भाधान और प्रसव पूर्व निदान तकनीक अधिनियम जो उन्नीस सौ चौरानवे में भारत में लागू हुई। उन्नीस सौ चौरानवे में भारत में कन्या भ्रूण हत्या और गिरते लिंगानुपात को रोकने के लिए भारत की संसद द्वारा पारित एक संघीय कानून है। इस अधिनियम से प्रसव पूर्व लिंग निर्धारण पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। Prenatal diagnostic technique PNDT act उन्नीस सौ छियानवे के तहत जन्म से पूर्व शिशु के लिंग की जांच पर पाबंदी। ऐसे में अल्ट्रासाउंड या अल्ट्रासोनोग्राफी कराने वाले जोड़े या करने वाले डॉक्टर, लैब कर्मी को तीन से पाँच माह पाँच साल की सज़ा और दस से पचास हज़ार जुर्माने की प्रावधान की गई है। प्रत्येक अनुवांशिक परामर्श केंद्र, अनुवांशिक प्रयोगशाला, अनुवांशिक क्लिनिक परामर्श देने या प्रसव पूर्व निदान तकनीकों का संचालन करने में लगे हुए हैं, जैसे कि गर्भाधान से पहले के पहले और बाद में लिंग चयन की संभावनाओं के साथ इन विट्रो फर्टिलाइजेशन अधिनियम के दायरे में आता है और इस पर पूर्णतः प्रतिबंध है। भारतीय दंड संहिता 1860 के तहत प्रावधान यह है कि जो कोई भी जानबूझकर किसी महिला का गर्भपात कराता है, तब तक कि कोई इसे स्व इच्छा से नहीं करता और गर्भावस्था का जारी रहना महिला के जीवन के लिए खतरनाक ना हो, उसे सात साल की कैद की सज़ा दी जाएगी। यह भारतीय दंड संहिता की धारा 312 कहती है। इसके अतिरिक्त महिला की सहमति के बिना गर्भपात धारा 313 के तहत गर्भपात की कोशिश के कारण महिला की मृत्यु होना धारा 314 के तहत इसे एक दंडनीय अपराध बनाता है। धारा 315 के अनुसार माँ के जीवन की रक्षा के प्रयास को छोड़कर अगर कोई बच्चे के जन्म से पहले ऐसा काम करता है जिससे जीवित बच्चे के जन्म को रोका जा सके या पैदा होने के बाद उसकी मृत्यु हो जाए, उसे दस साल की कैद होगी। धारा 312 और 318 गर्भपात के अपराध पर सरलता से विचार करती है, जिसमें गर्भपात करना, बच्चे के जन्म को रोकना, अजन्मे बच्चे की हत्या करना आदि है। नवजात शिशु का त्याग देना धारा 317 कहता है। बच्चे की मृत शरीर को छुपाना या इसे चुपचाप नष्ट करना धारा 318 के अंतर्गत होती है। हालाँकि कन्या भ्रूण हत्या या शिशु हत्या शब्दों का विशेष तौर पर इस्तेमाल नहीं किया गया है, फिर भी ये धाराएँ दोनों अपराधों में को समाहित करती है। इन धाराओं में जेंडर के तटस्थ शब्द का प्रयोग किया गया है ताकि किसी भी लिंग के भ्रूण के संदर्भ में लागू किया जा सके। हालाँकि भारत में बाल भ्रूण हत्या या शिशु हत्या के बारे में भी कम ही सुना गया है। भारतीय समाज में जहाँ बेटी की चाह संरचनात्मक और सांस्कृतिक रूप से जुड़ी हुई है, वहीं महिलाओं को बेटे के जन्मे के जन्म के लिए अत्यधिक सामाजिक और मनोवैज्ञानिक दबाव झेलना पड़ता है। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।